नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है vijay kumar, आप देख रहे हैं comics Pitara चैनल को। दोस्तों, हम लोग comics पढ़ रहे थे टप टप tapori, जो कि gamraj की comics है। इसका पहला पार्ट मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है। पहले पार्ट में मैंने इस comics को 15 पेज तक कवर कर लिया था। अब इस पार्ट में इसके आगे कहानी को शुरू करते हैं। वो दोनों मौके का फायदा उठाकर भाग गए, लेकिन मोबाइल छोड़ गए। टप टप tapori के सामने वो नाम बार बार आ रहा था, gamraj gamraj gamraj। खनाक। gamraj को सबक सिखाना होगा। ऑपरेटर, हमारे खूनोलॉजी विभाग से एक्सपर्ट की टीम को भेजो। gamraj की जान खतरे में थी और चूंकि संकालू साथ में था इसलिए उसकी भी। धर, ये तेज आवाज़ कैसी है? मुझे तो यह हमारी हड्डियां कड़कने की आवाज़ लगती है। नहीं संकालू, ये किसी मशीन की आवाज़ है। आ, आ। गुरु, ये कैसी मशीन है जो हमें चोट रही है? चींटी मारने वाली रोबोटिक मशीन किसने भेजी? तू टपोरी बच्चों के पीछे पड़ा है gamraj, अब मैं तेरे पीछे पड़ूंगी। मेरा नाम है चुंट चुंट। चुंट चुंट के इरादे बड़े खतरनाक थे। मैं तुम्हें जगह जगह से चूट चूट कर तुम्हारे शरीर को करेले जैसा बना दूंगी। आ गुरु बचाओ। यमुंडा, इसे टक्कर चढ़कर इसके इस, इसके टुकड़े टुकड़े कर दे। चुन चुन के टुकड़े करना आसान नहीं है बच्चू। स्वामी, इसने तो मुझे भी पकड़ लिया, तो तू गायब हो जा। चुन चुन एक रोबोट है, अगर इसकी आंखें फोड़ दी जाए तो ये देख भी नहीं पाएगी। खनाक खनाक। ये तो पहले की तरह हमें अब भी चींटे चींटे जा रही है। इसका मतलब इसे अभी भी हम दिखाई पड़ रहे हैं। हमारी दूरी के हिसाब से इसकी लचीली भुजाएं लंबी छोटी भी हो जाती है। ओह हाँ, ये रोबोट है तो इसकी आंखें कैमरे होने चाहिए। इस मशीन में कैमरे के लेंस यहीं पर हैं। <laughs> तुम क्या समझते हो कि मुझे अंधी कर मुझसे बच जाओगे? खनाक। अब मैं तुम्हारे शरीर की गंध सुनकर तुम्हें चींटियां मारूंगी। गुरु, इसकी नाक भी तोड़ो वरना यह हमें नहीं छोड़ेगी। चुंट चुंट की नाक कहाँ पर है? इसकी नाक यहीं वहीं पर होगी जहाँ दो छेद होंगे, और ये रहे दो छेद। तड़ाक। अब मैं तुम्हारी सांसों की आवाज़ें सुनकर तुम्हारी स्थिति का पता लगाऊंगी और तुम्हें चींटूंगी। <laughs> आहटें सुनने के लिए ये माइक ही काम करता होगा। इससे चींटी का बदला भी तो लेना है स्वामी। हाँ यमुंडा, अब इसे टक्कर जड़। धाड़। ओह, इस मशीन में तो एक बच्चा भी बैठा है। ये बच्चा टपोरी गैंग का ही होगा। जो भी हो, पर शुक्र है चुट चुट से छुटकारा मिल गया, लेकिन मुझसे छुटकारा नहीं मिलेगा।
ये थी खूनोलॉजी विभाग की दूसरी आफत। मैं हूँ हॉट बोतल। हॉट बोतल हम पर गर्म पानी की फुहार छोड़ रहा है। उफ गुरु, ये तो हमें उबला हुआ आलू बना देगा। बस संकालू, इससे बचने का मुझे एक तरीका सूझ रहा है। यमुंडा, मुझे टक्कर मारकर उस आइसक्रीम वाले की तरफ उछाल, और मुझे क्या करना है मैं समझ गया। यमुंडा आदेश की अवहेलना नहीं कर सकता, फिर चाहे टक्कर अपने स्वामी को ही क्यों ना मारनी पड़ हो। धाड़। स्वामी, आपको टक्कर मारते हुए अच्छा तो नहीं लग रहा, मगर आदेश से मजबूर हूँ। संकालू तैयार था। आइसक्रीम की रेहड़ी में जाकर ये ठंड पड़ जाएगा। खप। ठंडे तो अब तुम दोनों पड़ोगे। तड़ाक तड़ाक। क-, क-, कौन हो तुम? सारे कहते हैं मुझे टप टप टपोरी। <laughs> होश खो बैठा gamraj भी तब। बच्चों, इनकी मौत का सामान लाओ जल्दी। <laughs> इन दोनों का काम तमाम अब जल्दी हो जाएगा। दोनों को जल्दी होश आ गया। गुरु, तुम्हारी जान खतरे में है। संकालू, बम तो तेरे ऊपर भी रखा है बेवकूफ, मौत तेरे तबले बजा रही है, तुम्हारे ऊपर बम रखा है। सूरज की किरणें उस मैग्नीफाइंग ग्लास से केंद्रित होकर बम के पतीलों पर पड़ रही है। इस तरह सूर्य की किरणें पतीले में चिंगारियां पैदा कर देगी और चिंगारियां पैदा होते ही पतीले सुलगने लगेंगे। फिर भयानक विस्फोटों के बाद हमारे परखच्चे उड़ जाएंगे। गुरु, मेरी भैंस, मतलब मेरी बीवी और उसके बछड़ों, मेरा मतलब मेरे दर्जन बच्चों का क्या होगा? कुछ करो। ये आवाज़ कैसी है? चर्र। संकालू, तेरे वाले बम के पतीले में चिंगारियां भड़क गई है। गुरु, मुझे बचाओ। संकालू, लगता है भगवान ने तेरी जान बचाने के लिए मदद भेज दी है। थैंक यू दोस्त, थैंक यू। अबे चला कहाँ, एक धार उधर भी लगा दे कमबख्त। गुरु वाले बम का पतीला भी सुलगने लगा है। कू कू कू। यमुंडा, अब तू ही मुझे बचा सकता है। लेकिन गुरु, यमुंडा तुम्हारे ऊपर से सुलगते पतीले वाला बम कैसे हटाएगा? उसे बम हटाने की जरूरत नहीं है। चर। यमुंडा ने सींग सींग फंसाकर दोनों की रसिया को तोड़ डाला। फिर gamraj ने आज़ाद होते ही पतीले को बुझा दिया। गुरु, उस नामुराद टपोरी को कहाँ ढूंढेंगे? मुझे उसका नाम सुनकर लग रहा है जैसे मैंने ये नाम पहले भी कहीं सुना या पढ़ा है। हाँ, याद आ गया। पर्स छीनकर भागे एक बच्चे को मैंने एक स्कूल के आसपास देखा था और वो स्कूल ये था।
स्कूल में आज सर्टिफिकेट वितरण चल रहा था। मेरे सभी होनहार विद्यार्थियों ने 80 से 90 प्रतिशत अंक लाकर इस स्कूल का और मेरा नाम रोशन किया है। मैं तुम्हें अगली कक्षा में प्रमोट करता हूँ, जहाँ तुम्हें गुंडों गुंडा विज्ञान की शिक्षा दी जाएगी। शैतान शैतान करें, तुम पढ़ लिख कर बहुत बड़े गुंडे बदमाश बनो। गली मोहल्ले वाले तुम्हारा नाम सुनकर थर थर कांपने लगे। तुम्हारा नाम सुनते ही शरीफ आदमियों के पैंट गीली हो जाए। <laughs> धाड़ आ! अपनी जुगाम, अपनी ज़ुबान को लगाम दे शैतान टपोरी। भोले भाले बच्चों को बहला फुसलाकर उन्हें चोर बनने की शिक्षा देते हुए तुझे शर्म नहीं आती? धाड़ आ! और कमबख्त बिल्लू, तूने मेरे से पूछे बिना इस स्कूल में एडमिशन कैसे ले लिया? यहाँ देने के लिए फीस कहाँ से आ गई तेरे पास? यहाँ मुफ्त शिक्षा की व्यवस्था है। अरे कमबख्त तो मेरा मुंह क्या देख रहे हो? मारो इसे, क्योंकि ये तुम्हारे मास्टर को मार रहा है। खबरदार, स्टेचू। इस अंकल ने हमें स्टेचू कर दिया है। टप टप टपोरी, अब हम नहीं हिल सकते और अब तुझे मेरे हाथों पीटना होगा। धाड़। यमुंडा, इसने तुझे चुन चुन से चींटी कटवाई थी, जरा आकर इसे मजा तो चखा। धाड़। भैंसे का क्लासरूम में आना मना है, तो फिर चल मैं तुझे बाहर ले जाकर मारूंगा। धाड़। gamraj ने दो चौक टपोरी के नाक में, नाक के छेदों में घुसेड़ दिए। जल्दी बता, तूने इन शरीफ एवं भोले भाले बच्चों को किस प्रकार बहलाकर, किस प्रकार बहकाकर अपने जाल में फंसाया? बताता हूँ, क्योंकि भैंस के टक्कर खाने के बाद मैं हिलने के भी लायक नहीं रहा और तुमने मेरी नाक में चौक भी घुसेड़ दी है। मेरी सांस रुक रही है और मैं जानता हूँ कि जब तक बताऊंगा नहीं तुम चौक नहीं निकालोगे। कहानी शुरू होती है काजोल से, जिसे मैं बहुत चाहता था, पर उसका बाप हमारी शादी के लिए तैयार नहीं था। हाँ, हम टपोरी जाति के हैं। अगर तुम्हें मेरी बेटी से शादी करनी है तो तुम्हें हमारी कुल की टपोरी कला को अपनाना होगा। मुझे क्या करना होगा? तुम्हें सौ टपोरी हरकतें करके अपनी योग्यताएं सिद्ध करनी होगी। ठीक है। मैं टपोरी हरकतें करने लगा, जैसे किसी का बटुआ छीनकर भाग जाता, किसी के गले से चेन उड़ा लेना। सौ टपोरी हरकतें करते करते मैं टपोरी कला में निपुण भी हो गया और मुझे उसमें मज़ा भी आने लगा। यही मेरा ससुर भी चाहता था। टपोरी बनते ही मेरा विवाह काजोल से हो गया। काजोल के बाप ने दहेज में मुझे टपोरी उच्चतर माध्यमिक विद्यालय दिया। टपोरी कला में बच्चों के प्रयोग पर ज़्यादा बल दिया जाता है, क्योंकि बच्चे ऐसे काम आसानी से कर लेते हैं। इसलिए मेरे ससुर ने मुझे दिया कैक्टस के कांटों का अर्क, जिसके असर से बच्चे मेरा आदेश मानते थे। ये अर्क केवल बच्चों पर ही असर करता था। मैं बच्चों को वो अर्क पिलाता और उनसे मनमाना काम करवाता।
मेरे विज्ञान में अच्छी रुचि होने के कारण मैंने कुछ ऐसे उपकरण भी बनाए जिसका प्रयोग मैंने इस धंधे में किया। बस gamraj, यही है मेरी कहानी। ये बच्चे ठीक कैसे होंगे? कांटे के अर्क का असर 24 घंटे तक रहता है, ये जल्दी ठीक हो जाएंगे, लेकिन जेल जाकर अपनी सज़ा काटकर ठीक होने में तुम्हें वक्त लगेगा। बच्चों, जब तक तुम पर से कांटे के अर्क का असर समाप्त नहीं हो जाता, तुम्हारी सज़ा ये है कि तुम ऐसे ही स्टेचू बनकर खड़े रहो, क्योंकि चोरी करना बुरी बात होती है। इसी के साथ ये कहानी यहीं ख़त्म होती है। ओके, तो इस comics से आपको क्या चीज़ सीखने को मिला comment में लिख करके ज़रूर बताना, और वीडियो कैसी लगी है इसके बारे में भी ज़रूर से लिख करके बताना। ओके, और मेरे दूसरे channel divine technology top ten top ten Pitara को ज़रूर से subscribe कर देना। तो मिलते हैं आपसे एक और नई comics में, तब तक के लिए बाय।